Welcome back to learn at home, GharPe Seekho। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ dry fruits barfi, जो कि मैंने खोबा ये मलाई से निकाला हुआ है। और ये है मेरे पास काला तिल। ये देखिए काला तिल, क्योंकि अभी ठंडियों का सीज़न चल रहा है तो तिल बहुत ही अच्छा होता है, हेल्दी होता है। और ये मैंने लिए है काजू के टुकड़े, और ये मैंने लिया हुआ नारियल किसा हुआ, ये है बादाम कटी हुई या फिर तोड़ के आप रख लीजिए। और ये है शुगर। आ, शुगर मैंने क्वांटिटी जितनी मैंने खोबा लिया हुआ है उतनी ही क्वांटिटी में मैंने शुगर भी ली हुई है। और हम यूज करेंगे इसमें पानी। तो ये हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं अभी वही कढ़ाई यूज कर रही हूँ जिसमें मैंने अभी मलाई का घी निकाला हुआ है। और सबसे पहले हम इसमें भूनेंगे नारियल। नारियल क्योंकि थोड़ा सा टाइम लगता है सिकने में, तो घी मैं थोड़ा सा लिया हुआ है क्योंकि जो घी है वो मलाई के खोबे में भी है थोड़ा सा, क्योंकि पूरा तो नहीं निकलता है। और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें काजू। तो सभी चीज़ें साथ में सिकने लगेंगी। और फिर हम डालेंगे इसमें बादाम। और थोड़ा सा हमें जो काला तिल लिया हुआ है वो भी हम इसमें डाल देंगे। और हम इसको थोड़ी देर भूनेंगे जब तक ये थोड़ा लाइट ब्राउन ना हो जाए, ये जो काजू बादाम है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अब सिक चुका है। ये देखिए चट का साउंड भी आ रहा है तिल से। देखिए इसका मतलब तिल भी भुज गया है और ये जो कोकोनट और ये काजू है और ये बादाम है ये भी सिक गए हैं। तो अब हम इसे मिलाएंगे इस पानी और शुगर। पानी मैंने लिया हुआ है एक गिलास, और इसमें हम मिलाएंगे अब शुगर। तो इससे हमें सीरा भी बन जाएगा और साथ में जो आ, शुगर सिरप है वो अच्छे से आ, काजू बादाम और तिल के अंदर भी चला जाता है, इसलिए मैंने सभी को साथ में ही डाल दिया है। खोबा हम मिलाएंगे जब थोड़ा सा ये सीरा अच्छे से पक जाएगा, तब हम इसमें खोबा मिलाएंगे।
तो फ्रेंड्स देखिए, अब ये जो शुगर सिरप है वो अब अच्छे से बनने लगा है और आप इसको हाथ से भी टेस्ट कर सकते हैं चेक करके, क्योंकि ये तैयार हो गया है कि नहीं हुआ है। और उसके बाद हम इसमें मिक्स करेंगे खोवा। तो खोवा मैं थोड़ा सा जब सॉफ्ट रहता है सीरा तभी मिला देती हूँ, क्योंकि जो खोवा है उसके अंदर भी जिससे कि उसका रसा भर जाएगा अच्छे से। और अब हम इसको मिक्स करेंगे। तो ये मैंने पूरा खोवा डाल दिया है और ये खोवा भी मैंने घर में ही निकाला है। तो जब हम मलाई जो रहती है, हम उससे जो घी निकालने के बाद जो खोवा बचता है उसका मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, अब ये पकने लगा है खोवा भी अच्छे से और इसको हम थोड़ी देर पकाएंगे। जब ये सीरा थोड़ा टाइट होने लगेगा तो ये जो बर्फ़ी बनती है, मतलब जो मिठाई बनती है, बहुत ही हेल्दी होती है, क्योंकि इसमें dry fruits भी पड़े हुए हैं और तिल भी पड़ा हुआ है। तिल तो ठंड के सीज़न में फ़ायदा करता है और सभी लोग पसंद भी करते हैं तिल चिक्की या फिर ये देखिए मैंने प्लेट में घी लगा दिया है, क्योंकि अब हम इसमें निकालेंगे। तो ये देखिए अब ये इसका जो सीरा है वो एकदम टाइट होने लगा है और आप चेक भी कर सकते हैं। इसमें जो है वो तार भी आने लगा है, जो हम एक तार की मुझे बनानी है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा टाइट बर्फ़ी पसंद नहीं है, तो मैं एक ही तार लेती हूँ। आपको यदि ज़्यादा हार्ड चाहिए तो आप इसको पका सकते हैं थोड़ी देर और, जब तक इसमें दो तार बनने लगेंगे। तो चलिए मैं निकालती हूँ इसको हम प्लेट में, क्योंकि प्लेट मैंने ऑलरेडी रखी हुई है ग्रीस करके। आ, प्लेट में हमेशा ही आप कुछ ना कुछ लगाएं। घी डेफिनेटली इसमें हमने घी का इस्तेमाल किया है तो मैंने घी ही लगाया हुआ है। आप चाहें तो थोड़ा सा ऑयल भी लगा सकते हैं यदि आप आ, किसी चीज़ में यदि ऑयल का इस्तेमाल करते हैं तो। और यदि आप घी, प्योर घी का यूज़ कर रहे हैं तो वही सबसे बेस्ट होता है। तो चलिए अब हम निकालते हैं इसको एक प्लेट में। तो ये मैंने प्लेट रख ली है साइड में और अब मैं इसको निकाल रही हूँ। और इसको प्लेट में रखने के बाद में हम इसको चारों तरफ से फैला देंगे प्लेट में, क्योंकि ये गर्म है तो ऑब्वियस सी बात है हम इसको ये जो हमने जिससे निकाल रहे हैं कल झरिया, उसी से ही हम इसमें फैलाएंगे। और तो ये देखिए, ये मैंने उस पर पूरा प्लेट में डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये मेरी मेथड पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर दीजिए, क्योंकि आने वाले जो हमारे जो वीडियो हैं उसकी नोटिफिकेशन के लिए आप बेल बटन भी दबा दीजिए यदि आपने अभी तक नहीं दबाया है तो। तो इस तो फ्रेंड्स देखिए, एकदम ये मिठाई रेडी हो गई है। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है। तो इसी तरीके से आप भी अपने घर में बना सकते हैं, बड़ी ही सिंपल तरीके से। ओके तो फ्रेंड्स देखिए ये कितना अच्छा टेक्सचर आया है, देखिए, और रस पूरा अंदर भर गया है। अभी हम इसको थोड़ा ड्राई होने का वेट करेंगे, फिर हम इसके पीसेस बनाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, ये पीसेस कट हो चुके हैं और इसका टेक्सचर देखते हैं अंदर में। तो देखिए कितना रसीला है अंदर से, जो कि मुझे पसंद है, इसलिए मैं रसीला रखती हूँ। यदि आप टाइट खाना चाहते हैं तो आप इसको टाइट भी कर सकते हैं, थोड़ा सा और पका के। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। चलिए टेस्ट करते हैं। वाह सुपर, टेस्टी।